Three two one go. तो हाँ भाई भाइयों, कैसे हो सारे? I hope सारे बढ़िया हो गए। तो भाई आज हमारे साथ है अपनी Swift Dzire L X I second gen Swift दो हज़ार सोलह मॉडल, और आज हम इसका करेंगे रिव्यू। भाई इस गाड़ी को हमारे पास अप्रॉक्सीमेटली छः साल हो गए हैं, सातवां साल इस पर कंप्लीट हो जाएगा। एंड आज हम इसको बताएंगे कि इसमें क्या क्या आता है, कैसी ये चल रही है और क्या क्या हमें इसमें मिला था। तो भाई सबसे पहले तो मैं आपको इसका बोनट खोल के दिखा देता हूँ। तो भैया ऐसा कुछ आपको इसका बोनट मिलता है, अंदर ही आपका इंजन है, ये बैटरी है, ये आपको वॉशर फ्लूइड है, यहाँ पे आपको पूरी पैडिंग मिलती है, इंसुलेशन मिलती है, ये आपको बोनट का स्टैंड है। इसको वापस नीचे रख देते हैं। तो भाई जैसा मैंने आपको बताया एल एक्स आई मॉडल है, तो इसमें मैंने कुछ अपग्रेडेशन करी हुई थी। सबसे पहले जो सामने क्रोम की ग्रिल दिख रही है भाई, ये ब्लैक आती है, इसको मैंने क्रोम करवाया हुआ है। उसके नंबर प्लेट का स्टैंड डला हुआ है इसके अंदर। <clears throat> उसके बाद भाई ये एल एक्स आई है, तो आप देख रहे होगे जो इसके अंदर वाले रिम है सिल्वर कलर के हैं, तो इसके ऊपर व्हील कवर लगाए हुए हैं हमने। इंडिकेटर साइड फेंडर पे आता है। ये जो मिरर्स हैं भाई ये भी इसमें ब्लैक आते हैं, तो इसको हमने वाइट पेंट करवाया हुआ है, एजेंसी से नहीं करवाया था, आफ्टर मार्केट करवाया था। और ये जो आपके साइड वाले हैंडल आते हैं ये भी भाई ब्लैक आते हैं, आपको पता ही होगा एल एक्स आई मॉडल में, तो ये भी हमने क्रोम करवाए हुए थे। उसके बाद भाई ऐसी कुछ इसकी साइड प्रोफाइल आती है। ये डोर वाइज़र हमने बाद में लगवाए हुए हैं। इसके भाई बूट की बात करूँ तो रियर से कुछ ऐसी प्रोफाइल है। तो भाई ये एल एक्स आई मॉडल है, इसमें मैंने एजेंसी से ही we x आई का लोगो करवा दिया था। ये कोई ज़्यादा महंगी मॉडिफिकेशन नहीं है, पच्चीस तीस रुपये में आपको एजेंसी वाले कर देते हैं। उसके बाद यार इसमें रियर बम्पर पे आप देख रहे हो सेंसर भी लगे हुए हैं, कैमरा भी लगे हुए हैं, तो ये भी आफ्टर मार्केट है। ये भी बम्पर में होल करके कैमरे और सेंसर लगवाए थे मैंने। इसका डिस्प्ले आ गया है, मैं आपको आगे से दिखा दूंगा। भाई इसके बूट की बात करो तो इसका बूट या तो आगे आपके कैबिन से खुल जाता है, सीट के नीचे वो जो स्विच होता है उससे, या फिर आपका ऐसे चाबी से खुल जाता है। तो भाई ऐसा कुछ इसका बूट है। और भाई मज़े की बात यह है, देखो बेस मॉडल है फिर भी इसके अंदर बूट लैंप आती है। ये देखो भाई ये रही आपकी बूट लैंप। उसके बाद भाई चलते हैं हम गाड़ी के अंदर, गाड़ी के अंदर की बात करते हैं। तो भाई जैसे कि बेस मॉडल है, इसके अंदर फ्रंट टू पावर विंडो आती है, फ्रंट टू पावर विंडो लगी हुई है, पावर विंडो का स्विच है, लॉक अनलॉक का स्विच है, एंड उसके बाद ये विंडोज़ लॉक का स्विच है। और अगर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की मैं आपकी बात करूँ तो भाई इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है।
पता नहीं आप देख पा रहे हो कि नहीं। तो भाई इसमें आपकी माइलेज, किलोमीटर, टाइम, रेंज, ये सब आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। तो भाई हमारी गाड़ी अप्रॉक्सीमेटली छः सात साल पुरानी है। जैसे आप देख रहे हो इसको हमने अप्रॉक्सीमेटली नाइन्टी फोर थाउजेंड चला दिया अभी तक। एंड अब अगर आपको यहाँ से दिखाऊँ तो भाई इसमें म्यूज़िक प्लेयर नहीं आता था, तो एक सोनी का म्यूज़िक प्लेयर मैंने लगवाया हुआ है इसके अंदर, डबल लेना है। इसमें ब्लूटूथ वगैरह तो नहीं है, ब्लूटूथ के लिए मैंने ये लगाया हुआ है। एक छोटा सा डोंगल होता है, इससे आपके म्यूज़िक प्लेयर में ब्लूटूथ आ जाता है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपका आता है भाई स्पीकर की स्पेस और बॉटल होल्डर। तो इस गाड़ी में चार स्पीकर लगे हुए हैं। तो यार आगे यहाँ पे मैंने इसके जे बी एल के कंपोनेंट लगवाए हुए हैं और पीछे मैंने इसके इन्फिनिटी की रेफरेंस सीरीज लगाई हुई है, वो मैं आपको दिखा दूंगा स्पीकर अभी। तो यहाँ पे आपको एक बहुत बड़ा सा डैशबोर्ड मिलता है। टच की क्वालिटी मैं बोलूँगा ऐसी ऐसी है प्लास्टिक की, इसकी कुछ ज़्यादा हाई फाई क्वालिटी नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आप देख लो आपको ए सी वेंट मिलता है, थोड़ी सी स्टोरेज मिल जाती है, आपका अलार्म का स्विच आता है, हेडलाइट traveller आता है। एंड उसके बाद यहाँ पे भी आपके इंडिकेटर के कंट्रोल हैं, यहाँ से आपके वाइपर के कंट्रोल हैं, यहाँ से आपका हॉर्न आ जाएगा, ये आपका गियर नॉब है, यहाँ कुछ स्टोरेज स्पेस है, यहाँ कुछ स्टोरेज स्पेस है। यहाँ पे आपको कोई भी आर्मरेस्ट वगैरह नहीं मिलता है। ये आपका एक नॉर्मल सा ग्लव बॉक्स है। तो भाई उस टाइम इस गाड़ी में दो मॉडल आते थे, एक एल एक्स आई, एक L X I optional. L X I optional में क्या होता था, आपका एयर बैग्स और ई बी डी आता था और वो शायद पच्चीस हज़ार रुपये सस्ता होता था। तो भाई ये हमारा खाली एल एक्स आई मॉडल है, जैसे कि आप देख रहे हो इसमें कोई भी एयर बैग नहीं है, किसी भी एयर बैग की कुछ नहीं है, ना इधर है ना को पैसेंजर साइड है। यहाँ पे आपको बस एक वुडन की थोड़ी सी फिनिश मिलेगी। और भाई एक ये इसमें एक बॉटल, ये ग्लास होल्डर आता है, ये भी काफ़ी अच्छा फीचर दिया हुआ है मारुति ने। बाकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भाई आपको इसमें नॉर्मल मिलता है, इसमें कोई भी आपका आर पी एम मीटर नहीं आता, सिर्फ हॉट एंड कूल है, एम्प्टी और फुल वाला है फ्यूल उसका। एंड ये आपका स्पीडोमीटर है, ये भी पूरा एनालॉग है, कुछ इसमें डिजिटल नहीं आता है। यहाँ पे आप बात करोगे भाई ये नॉर्मल आता है, इसमें भी कोई नाइट एंड डे वाला फीचर नहीं है। अगर आप इधर बात करोगे तो यहाँ पे कोई वैनिटी मिरर नहीं है, पूरा ये प्रॉपर एक बेस मॉडल है। और अगर मैं आपको रिवर्स कैमरा दिखाऊँ तो भाई रिवर्स कैमरा हमने ये लगवाया। अगर मैं रिवर्स गियर आपको डाल के दिखाऊँ तो भाई ये देखो, और ये सिर्फ नॉर्मल कैमरा है, इसमें आपको डायरेक्ट गाइडलाइंस नहीं मिलती। जैसे आप देखो अगर मैं स्टीयरिंग मोड़ूंगा तो ये लाइनें नहीं मुड़ रही, तो बस एक नॉर्मल कैमरा है। रीज़न ये यहाँ पे लगा हुआ है, मैंने यहाँ पे पहले ये वाला कैमरा भी लगवाया हुआ था, बट उसमें भाई रैटलिंग साउंड बहुत आती है और वो खड़कता बहुत था, तो इसलिए उसको हटवा के हमने यहाँ पे लगा लिया था ये स्क्रीन वाला कैमरा। और अगर मैं आपको अब इसकी रियर प्रोफाइल दिखाऊँ, गाड़ी की रियर सीट्स दिखाऊँ, तो भाई सबसे पहले तो ये हमारे स्पीकर लगे हुए हैं, जे बी एल की इन्फिनिटी सीरीज़ है, पता नहीं आप देख पा रहे हो कैमरे में कि नहीं। भाई इसकी आउटपुट बहुत अच्छी है। अगर इसकी साउंड आउटपुट सुननी है तो भाई आप मेरे को Instagram पे मेरी वीडियो देख सकते हो, क्योंकि यूट्यूब पे मैं नहीं डाल सकता भाई, कॉपीराइट पड़ जाएगा। तो भाई लेग स्पेस आप इसमें देख सकते हो काफ़ी अच्छी है, इतनी आपको लेग स्पेस मिल जाती है। हाइट मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट करी हुई थी, मेरी height five seven five eight के अराउंड है। रियर उसमें आपको कोई भी पावर विंडोज़ नहीं मिलती, आपको नॉर्मल ये घुमाने वाले मिलते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे भी आपको एक कप होल्डर और मैगजीन पॉकेट मिलती है। तो भाई चलो अब चलते हैं अंदर, अब करते हैं कि इसका ड्राइव रिव्यू और आपको बताते हैं क्या इसके प्रोज हैं क्या इसके कॉन्स हैं। तो भाई जैसा मैंने बताया, इस गाड़ी को चलाते हुए हमें अप्रॉक्सीमेटली छः साल हो गए हैं। तो इससे पहले मैं इसका कुछ प्रोज हैं कॉन्स दूँ। सबसे बड़ा इसका प्रो जो मुझे लगता है भाई वो है इसकी पिकअप। भाई इस गाड़ी की पिकअप रेट के हिसाब से बहुत ज़्यादा है। और हाँ, अगर रेट की बात कर ही रहे हैं तो यार मैंने ये गाड़ी दो हज़ार सोलह में शायद पाँच लाख बीस हज़ार की ख़रीदी थी। यस, swift Dzire ये मैंने पूरे डिस्काउंट करवा के एजेंसी से ऑन रोड मुझे पड़ी थी पाँच लाख बीस हज़ार रुपये की। तो भाई अब गाड़ियों के रेट देख लो भैया, पाँच हज़ार रुपये में हैचबैक भी नहीं आती शायद कोई ढंग की, और उस टाइम ये सेडान आती थी। और उस टाइम swift और swift Dzire में शायद तीस चालीस हज़ार रुपये का फ़र्क होता था। आप तीस हज़ार ज़्यादा दे के एक बड़ी बूट स्पेस वाली सेडान, मिनी सेडान ले सकते थे। तो अब तो देख ही लो। और अगर मैं आपको इसकी पिकअप दिखाऊँ, एक मिनट मैं कहीं रोक के एक बार इसको रेव करके दिखाता हूँ फर्स्ट गियर में कि इसकी कितनी पिकअप है, ताकि आपको थोड़ा आइडिया लग सके। तो भैया गाड़ी हमने खाली सड़क पे रोक दी है, स्पीड ज़ीरो पे है। तो इसको एक बार रेव करते हैं फर्स्ट गियर में, थ्री टू वन गो। तो भाई ये देखो गाड़ी आपकी पूरी एरोप्लेन की तरह जाती है। एंड ये सेकंड गियर में अराउंड हंड्रेड टच कर लेती है बड़े प्यार से। तो भाई ये है इसकी मारुति के इस बारह सीसी के पेट्रोल इंजन की खास बात। बहुत ही ज़्यादा आपको रिफाइंड इंजन मिलता है, बहुत ज़्यादा इसकी रिफाइनमेंट है, मतलब वाइब्रेशन इसमें हैं बट बहुत ही ना के बराबर है। एंड अगर मैं इसकी एवरेज की बात करूं तो यार ये गाड़ी मेरी मिक्स चलती है, सिटी और हाईवे पे मिक्स चलती है। तो ये अराउंड मेरे को एज अ कंबाइंड एवरेज मतलब अठारह का दे देती है, सारा कुछ मिला के अठारह उन्नीस का एवरेज इसका कहीं नहीं गया। और अगर हम इसको खाली हाईवे हाईवे पर ड्राइव करें तो इसका एवरेज और बढ़ जाता है। तो भाई ये है मारुति की बात। और अगर मैं इसके कंफर्ट की बात करूँ यार, कंफर्ट मतलब मैं इसका बोलूँगा सो सो है। मेरे पास जैसे कि आई ट्वेंटी भी है, अगर हम इसको आई ट्वेंटी से कंपेयर करें तो कंफर्ट इसका उतना नहीं है, मतलब ओके है। मैं on a rate of on a scale of ten में इसको सिक्स या सेवन रेट करूँगा इन टर्म्स ऑफ कंफर्ट, क्योंकि बहुत ही यार स्टिफ सा सस्पेंशन है इसका। मतलब अगर आप कहीं स्पीड ब्रेकर से निकल रहे हो, किसी झटके में आप उसको दे रहे हो, तो भाई ये मतलब गाड़ी के अंदर फील होता है। एंड उसके बाद भाई अगर आप इसको हाईवे पे ड्राइव कर रहे हो तो मैं वही रिकमेंड करूँगा भाई, जैसे मैं अपनी दूसरी मारुति गाड़ियों के साथ करता हूँ भाई, मतलब सौ की स्पीड तक तो ठीक है, सौ के ऊपर ये चली जाती है, ऐसा नहीं है कि केपेबल नहीं है भाई, ये एक सौ तीस एक सौ चालीस आराम से पहुंच जाती है। बट भाई मारुति गाड़ी में वो करने में हम कंफर्टेबल नहीं होते भाई, क्योंकि ये ना बहुत ज़्यादा मतलब जिगलिंग करने लग जाती है, मतलब हिलती है ये, मतलब जैसे गाड़ी जा रही होती है तो भाई ऐसे ऐसे हिलती है हाईवे के ऊपर, स्टेबिलिटी नहीं होती इसके अंदर। तो एक बंदे को ना खुद ही कॉन्फिडेंस लूज़ हो जाता है कि यार मैं इतनी स्पीड इसमें करूँ या ना करूँ। बाकी तो भाई सब बढ़िया है इस गाड़ी का। इसको जैसे हमें छः साल हो गए हैं तो अभी भी भाई इसकी रीसेल वैल्यू बहुत मतलब ज़्यादा ही है। मतलब मैंने बताया था मैंने गाड़ी पाँच लाख पता नहीं कितने बीस या तीस हज़ार की खरीदी थी। एंड अगर अभी भी इसको मैं मार्केट में बेचने जाऊँगा तो मुझे ये मतलब साढ़े तीन और चार के बीच में आराम से चली जाएगी। अभी इतनी चली हुई पेट्रोल गाड़ी, वो भी बेस मॉडल। ऑल्दो हमने इसमें बहुत सारी मॉडिफिकेशन कराई हुई हैं, बट स्टिल मतलब इसकी रीसेल वैल्यू और इसका यूज़र एक्सपीरियंस इतना अच्छा है कि इसकी मार्केट वैल्यू है इतनी। एंड अब अगर इसकी सर्विस कॉस्ट की बात करें तो भाई मैं इसकी सारी सर्विसिंग एजेंसी से ही करवाता हूँ। यही एक रीज़न है कि भाई ये गाड़ी अभी तक इतना मतलब बटर स्मूथ चल रही है। एंड सर्विस कॉस्ट इसकी यार हर सर्विस में आती है अप्रॉक्सीमेटली बिटवीन तीन हज़ार से छः हज़ार के बीच में। मतलब कभी इसकी जो सस्ती सर्विस होती है वो तीन हज़ार की भी हो जाती है। जो इसकी महंगे वाली सर्विस आज तक मैंने जो सबसे महंगी करवाई है वो मैंने सिक्सटी टू हंड्रेड की करवाई है, शायद इसकी फोर्थ या फिफ्थ सर्विस थी वो चालीस पचास हज़ार किलोमीटर पे, तो वो मेरे ख्याल बासठ सौ रुपये की हुई थी। एंड उसके अलावा इसमें मैकेनिकल में उसकी बात करूँ तो भाई ऐसा कुछ इसमें हार्ड एंड फास्ट अभी तक बहुत बड़ा कुछ मैंने मैकेनिकल खर्चा नहीं करवाया। जो सब एक सबसे बड़ा खर्चा मैंने आज तक करवाया वो था भाई इसकी क्लच प्लेट का। इसकी क्लच प्लेट सत्तर हज़ार किलोमीटर पे चेंज हो गई थी। सत्तर हज़ार किलोमीटर बाद मैंने इसकी क्लच प्लेट का काम करवाया था, विच I think भाई वो हर किसी की ड्राइविंग पे डिपेंड करता है और आप कितना सिटी में चला रहे हो कितना हाईवे पे चला रहे हो उस पर डिपेंड करता है। तो सत्तर हज़ार पे करवाया था, वो मैंने एजेंसी से ही करवाया था, वो मुझे भी याद नहीं है कितने का डला था, वो शायद पंद्रह बीस हज़ार का खर्चा था। उसके अलावा तो भाई नॉर्मल जो वियर एंड टेयर होती है गाड़ी की बस वही थी। शॉकर, वाइपर ब्लेड, ये सब तो गाड़ी में चलता रहता है। और इसके जो टायर थे, टायर इसमें चौदह इंच के डले हुए हैं और कंपनी से जो टायर आए थे भाई वो जेके के टायर थे, और वो टायर आराम से मेरे अराउंड पचास हज़ार किलोमीटर चल गए थे, पचास साठ हज़ार किलोमीटर। उसके बाद मैंने टायर चेंज करवाए थे अपनी इसके गाड़ी के, तब तक वो टायर बढ़िया चल रहे थे। तो भाई ये था इसका रिव्यू। और तो भाई ये चलाने में बहुत बढ़िया गाड़ी है, इसको भी मेरा कोई बेचने का भी प्लान नहीं है, कोई दिक्कत नहीं दे रही है गाड़ी। बस ये अगर आप कोई लॉन्ग ज़्यादा लॉन्ग जर्नी प्लान कर रहे हो तो वो इसमें शायद जाने के पहले मैं सोचूंगा, क्योंकि भाई इसका कंफर्ट लेवल इतना नहीं है। ऑल्दो मैं इसको आई ट्वेंटी से कंपेयर कर रहा हूँ, पर भाई बहुत बड़ा डिफरेंस है आई ट्वेंटी में और इसमें। ये जितनी एवरेज निकालते हैं आई ट्वेंटी इसके आसपास भी नहीं है। तो मैं बस ऐसे ही रेफरेंस के लिए आपको बता रहा था।
बाकी भाई एक चीज़ और है, जितनी भी मारुति की पुरानी गाड़ियाँ हैं ना, पुरानी से मेरा मतलब है जो भी ये बजट सेगमेंट वाली गाड़ियाँ हैं, छः आठ लाख से नीचे नीचे वाली, भाई उसको तो ना सारे आराम से चलाया करो, क्योंकि भाई देखो अपनी जान अपने हाथ में है। और मारुति की क्वालिटी, मैं ये नहीं कह रहा मारुति क्वालिटी बुरी है, बट थोड़ी हल्की है यार, ठीक है। तो भगवान ना करे कल का कुछ हो तो आपकी स्पीड मतलब इतनी होनी चाहिए कि हाँ बंदा ब्रेक लगा ले टाइम पे आने पे। भाई बेस्ट थिंग मेरे को अभी तक किसकी लगी, इसकी पिकअप। जो छः साल में मेरे को एक इसकी सबसे बढ़िया चीज़ लगी है ना, वो है इसकी पिकअप, और एक एडिशनल चीज़ है इसकी एवरेज। भाई आपने देखा होगा जब मैंने इसको पूरा रेव भी करा, भाई कैसे इसका पूरा व्हील स्पिन होकर गया, बिल्कुल स्पोर्ट्स कार की तरह गाड़ी उड़ती हुई जाती है। मतलब मैं तो नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा मतलब वो है, बट अपने रेंज के हिसाब से भाई ये बहुत बढ़िया गाड़ी है, बहुत बढ़िया इसकी पिकअप है, बंदा डिसअपॉइंट नहीं होता इससे। तो यार आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में। और ये वीडियो कैसी लगी मुझे comment section में ज़रूर बताना। कोई और नेक्स्ट टॉपिक आपको चाहिए तो प्लीज़ मुझे बताना, मैं उस पर वीडियो कवर करने की कोशिश करूँगा। तब तक के लिए भाई चलो bye bye, take care, see you then, thank you for watching.